हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज बताने जा रहे हैं आस्तीन की cutting बहुत ही सरल और आसान तरीके से। तो फ्रेंड, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है कर लीजिए, और जिन्होंने कर लिया है उसके लिए थैंक यू. तो चलिए, ये हमारा आस्तीन का कपड़ा है, तो मैं आज आस्तीन की cutting बताऊंगी इसमें और design भी बनाऊंगी फ्रेंड, तो मैं आप सबके लिए दिखाऊंगी। तो फ्रेंड, हमारे चैनल, हमारे वीडियो में बने रहिए। तो चलिए, ये हमने कपड़ा ले लिया है। तो सबसे पहले हमें कितना हमें कपड़ा लेना चाहिए एक्स्ट्रा और कैसा हमारा सही रहेगा, तो वो मैं आज इस आस्तीन में बताऊंगी। बहुत ही सरल है, बहुत ही इजी है। तो चलिए, सबसे पहले देखिए, ये डबल फोल्ड में हमने बिछा लिया है। आप चाहो तो दोनों आस्तीन को साथ साथ cutting करो, ना चाहो तो एक को cutting कर लो, दूसरी को उसके ऊपर बिछा के अच्छे से cutting कर सकते हैं। तो ये दो आइडिया थे हमारे आस्तीन cutting करने के। तो सबसे पहले हम लंबाई निकालेंगे। हमारी आस्तीन रहेगी सात इंच की, तो हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया, आठ इंच, क्यों ऊपर सिलाई के लिए भी ज़रूरत है और नीचे मैं आस्तीन में design बनाऊंगी तो उसमें भी कपड़ा हमारा सिलाई में भी थोड़ा सा दबेगा, तो उसके लिए मैंने एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा ले लिया है। और जो ऊपर से आठ इंच पे निशान लगाया था और नीचे आठ इंच पे, उसको हमने सीधा कर लिया है। एक निशान हमें यहाँ से लगाना है साढ़े सात इंच पे, साढ़े सात इंच पे एक निशान लगा लिया है। अब यहाँ से निशान लगाएंगे हम साढ़े तीन इंच पे, तो ये भी निशान हमने लगा लिया है साढ़े तीन इंच पे। ऊपर अगर आस्तीनें आपको ऊपर से निशान आठ पे लगाया तो नीचे साढ़े तीन इंच पे, ऊपर से पाँच पे लगाया, नीचे ढाई इंच पे, तो हमारा आर्म होल एकदम सही आता है। तो ये है हमारी मोहरी छः इंच की, तो हमने मोहरी पे निशान लगा लिया है। देखिए छः इंच की हमारी मोहरी है, तो छः इंच पे निशान लगाया और हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है कपड़ा, डेढ़ या सवा इंच जितना कपड़ा हो वो तो हम अपने हिसाब से लेते हैं। तो इसको हमने सीधा कर लिया है। ये हमारा सिलाई मार्जिन के लिए, ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। इस निशान को हम इस तरह से ले जाएंगे, अच्छी सी बढ़िया सी शेप देंगे। तो ये है हमारा पीछे की साइड का, इस निशान को हम थोड़ा सा डार्क करेंगे। तो एक निशान हमारा लग गया है और दूसरा हमें आगे का आर्म होल लेना है। तो हमारा आगे का या तो एक इंच कपड़ा लो या तो सवा पौन इंच, सॉरी पौने इंच, और थोड़ा हमारा सिलाई में भी जाता है। तो इस निशान को हम इस तरह से लगाएंगे, यहाँ पे मिला देंगे।
तो ये था हमारी आस्तीन के निशान और हमने cutting भी कर ली। देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने निशान लगाए थे वैसे ही cutting की है। दोनों आस्तीनें हमारी निकल आई हैं। तो अब आ गए हैं मशीन पर। तो हम सबसे पहले जैसे हमने कमूरा छोटे छोटे से बना लिए हैं, छोटे छोटे कमूरे बनाए हैं और हम ये नीचे की साइड लगाएंगे तो हमारी आस्तीन बहुत ही सुंदर लगेगी। वो तो अपने हिसाब से कपड़ा ले सकते हैं, जितना हमारे पास कपड़ा है वैसे ही हम कमूरा बनाएंगे। तो हमारे पास जैसा कपड़ा बचा हुआ था वैसा ही हमने लेके सारे कमूरे बना लिए हैं दोनों आस्तीनों के लिए। तो अभी इसमें हम लगाकर दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम करते हैं इस पर कमूरा लगाएंगे। तो चलिए अब हम कमूरा लगाना दिखाते हैं। और जो हमने निशान लगाया था अपनी मोहरी का, आस्तीन की मोहरी का, वहाँ से छोड़कर हम कमूरा को रखेंगे, क्यों नहीं तो हमें सिलाई लगाने में दिक्कत होगी। यहाँ से नहीं लगाएंगे, यहाँ से बिल्कुल नहीं लगाएंगे। देखिए तो हमें सिलाई लगाने में दिक्कत होगी। इसको हम थोड़ा सा हटा के लगाएंगे, यहाँ से लगाएंगे। तो फटाफट से हम लगा लेते हैं और एक ही शेप में लगाना है तो हमारे कमूरे बहुत ही सुंदर लगेंगे और आस्तीन भी बहुत ही अच्छी सी लगेगी। तो हम फटाफट से लगा लेते हैं और इधर भी हमें छोड़ के लगाना है बस। अब हमें एक सिलाई ऐसे लगा लेना है। तो ये हमारी सिलाई लग गई है। देखिए हमारी आस्तीन कितनी अच्छी लगने लगी है अभी से। अभी हमें इसके अंदर एक पट्टी और लगानी है जिससे हमारी आस्तीन बहुत ही सुंदर लगेगी। ये आस्तीन है, इसको भी हम बनाएंगे। फिर दोनों आस्तीनों में हम अंदर से पट्टी ज्वाइंट करेंगे। ये जो हमने पट्टी बनाकर तैयार की है, अब ये जो है इसको हम छिपा देंगे इस तरह से। तो हम दोनों पे सिलाई लगाएं, चाहो तो ऊपर की साइड तुरपाई कर लो या सिलाई लगा दो, तुरपाई कर लो तब भी अच्छी रहेगी, तब तो और ही अच्छी फिनिशिंग आएगी, सिलाई से इतनी अच्छी नहीं आएगी। तो अभी तो हम कच्ची सिलाई लगा देंगे, बाद में हम तुरपाई करेंगे। तो हमारी दोनों आस्तीनें देखिए तैयार हो गई हैं फ्रेंड। कितने अच्छे से कमूरे बने हैं, बहुत ही सुंदर। और आस्तीन भी हमारा बहुत ही अच्छी लगेगी, ब्लाउज भी हमारा बहुत ही अच्छा लगेगा।
छोटे छोटे धागे हैं, इनको भी हम काट के निकालते हैं। ये हमारी आस्तीनें दोनों तैयार हो गई हैं फ्रेंड। अब हम ब्लाउज में लगाएंगे। ब्लाउज हमने बनाकर तैयार कर लिया है, जिसमें मैंने ब्लाउज की फिटिंग भी दे ली है। मोहरी पर सिलाई लगाएंगे, जितनी हमारी मोहरी है एक बार फिर से भी नापेंगे। जब हमें फिटिंग देना है, फिटिंग देनी पड़ती है, तब हमें एक बार फिर से भी नाप लेनी चाहिए। देखिए ये छः इंच आ रहा है, तो यहाँ पर हम निशान लगाएंगे। अब इसी निशान पर हम सिलाई लगा लेंगे संभाल के। तो हमारे कमूरे भी दोनों बहुत अच्छे से आए हैं नीचे की साइड। तो हमने आस्तीन की भी फिटिंग दे ली है। इसी तरह से इस वाले आस्तीन को भी हम फिटिंग करेंगे। तो दोनों आस्तीनें हमारी तैयार हो गई हैं। दोनों आस्तीनों पे सिलाई लगा ली है। और ये है हमारा ब्लाउज। तो ब्लाउज को सबसे पहले हम जो नाप वाला ब्लाउज है उसका आर्म होल पकड़ेंगे और इस तरह से नाप लेंगे। इस तरह से हम आर्म होल की फिटिंग देते हैं। तो हमारा आर्म होल सही था। अब हम आस्तीन को नापेंगे। तो आस्तीन को नाप के देख लिया है, हमारी आस्तीन सही हो रही है। अब हम लगाएंगे सिलाई इस पर। इस तरह से नापेंगे देखिए। और हमने आस्तीन को जो आगे की साइड रखना है उस पर हमने चौक से निशान लगा लिया है। यहाँ से नाप के फिर हम आस्तीन को ज्वाइन करेंगे। जो आस्तीन की सिलाई और नीचे ब्लाउज की सिलाई आर्म होल की साइड नीचे की साइड होती है, उन दोनों सिलाई को मिलाकर पकड़ के अब हम सिलाई लगा देंगे फटाफट से। और हल्के हल्के हाथ से खींचेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं खींचेंगे, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस फ़र्क होता है तो हमारा खींच के सही आ जाता है। तो देखिए हमारी आस्तीन लग गई है, बहुत अच्छी सी एकदम बराबर सी लगी है। तो इसी तरह से हम दूसरी भी आस्तीन लगा लेंगे। तो फ्रेंड वीडियो पसंद आती है और हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरी आस्तीन को भी हम तैयार करेंगे। तब तक के लिए करते हैं bye bye, thanks for watching.